हलो दोस्तों, आज मैं आपको कपड़े के बटन कैसे बना के तैयार करते हैं, वो अपने इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो उसके लिए हमको सबसे पहले से स्क्वेर कपड़ा ले लेना है, और ऐसे प्लेन बटन ले लेना है, और उसको कपड़े की उल्टी साइड लेना है, फिर हमको उसके आदा दाइंच भार से ऐसे सिलाई कर देनी है, बटन के आदा दाइंच भार से, आदा इंच से थोड़ा कम रखना है हमको यह, इसके बार से जो सिलाई लेके जा रहे हैं, इसका इन दोनों के बीच में जो यह स्पेस है हमको आदा इंच से कम रख इसे इसको गुमात्ते वैं इसको चारो तरफ शिलाइ लगा लेंगे ये मैंने अपनी शिलाइ लगा लिये इस बट्ण के चारो तरफ इसके बाद हम सुई को कपडे की सिध्डी साइड के तरफ निकाड देंगे इस और फिर हम बटन को इदर ही टाइट पकड़के कपड़े को इस बटन के उपर पलट देंगे और उसको इदर सेंटर में पकड़े रखेंगे जो हमने सिलाई लगाई थी इसके बिल्कुल सेंटर में रह गई बटन और इसको ऐसे पकड़के और जो हमने ये सिलाई लगा के सोई उपर की तरफ निकाड़ा थी इस धाग़े को हम ऐसे टाइट पकड़ के खीच लेंगे इस धाग़े को ऐसे टाइट पकड़ के खीचने के बाद कपड़े का बटन इस तरह से बनके तयार हो जाता है हमारे पास इसके बाद हम इसी धागे से इसके उपर 4-5 ऐसे राउंड राउंड में इस धागे को लपेट लेंगे ऐसे लपेटने के बाद हम इसको यहां से सुई धागे की मदब से गाठ लगा के इसको पक्का कर लेंगे यहां से इसको पका कर लिया इसके बद हम यहां से अपना धगा कट कर लेंगे और यी जो बटन के आगे कैसे अटेच करते हैं, जैसे हम कोई भी कपड़ा ले लेंगे, जिसके उपर हमको यह बटन लगाना है, जहाँ पर भी जैसे डिजाइन का गड़ा बना लिया, तो हम उस गड़ा के उपर ऐसे प्लेन कपड़े के बटन बना के, उसी की मैचिंग के, ड्रेस की जो सलवार होती ह और इसको कपड़े के उपर इस तरह से रखके, अंगुठे से दबा लेंगे, और नीचे से सुई धागे को उपर की तरफ निकालेंगे, और फिर हम ऐसे बटन के साथ इसको अटेच कर देंगे, हम पहले थोड़ा सा कपड़ा सूट का उठाएंगे, जिसके उपर हम बटन लगा रहे हैं सुई से, और फिर उसको हम तूसरी बार में हम सुई को ऐसे बटन के अंदर से पास करेंगे, और ऐसे हम इसको चारूत तरफ से सिलाह लगा लेंगे, इस तरह से हमरा बटन बढ़न के रेडियो चलता है, यह बटन बनाने और लगाने दोनों का तरीका मैंने आपको बता दिया है ऐसे करके आप मैचिंग बेटन घर में बढ़ा कि लगा सकते हो अपने ड्रेस के उपर है यह हमारा बेटन बढ़ के और लग के तैयार हो के है झाल